Hello friends, this is AP. Welcome back to my official YouTube channel A.P.Sir'ENGLISH. Guys, CGL 2020 का एक और पेपर हम लोग सॉल्व करने जा रहे हैं। 23 अगस्त 2021 को फर्स्ट शिफ्ट में पेपर हुआ था ये। स्टार्ट करते हैं क्वेश्चन नंबर 1 से। उम्मीद है आप अच्छे से सब कुछ समझ पा रहे होंगे और अगर आपको कुछ नोट डाउन करना है तो उसे ज़रूर नोट कर लिया करें। टाइम टू टाइम रिवीजन करते रहें। स्टार्ट करते हैं क्वेश्चन नंबर 1 से। हमें फाइंड करना है यहाँ पर सिनोनिम, बताना है बैनर का। अब बैनर की बहुत ही आसान स्पेलिंग है और बहुत ही आसान मीनिंग है। आप सभी जानते हो बैनर का मतलब क्या होता है। बैनर जो होते हैं ऐसे बना दिए जाते हैं, उन्हीं को बैनर बोलते हैं। बाकी हमें सिनोनिम इसकी देखना है, इसके कौन-कौन से सिनोनिम हो सकते हैं। तो जैसे मार्च, अब देखो ऑप्शन अगर मैं देखूं, बात करूं अगर ऑप्शन की, तो मार्च की मीनिंग क्या होती है आप समझिए। मार्च को, मार्च की मीनिंग दो होती है। एक तो मार्च का मतलब होता है जब हमारे सैनिक जो ना, हमारे सैनिक हैं जो सोल्जर हैं, वो कदम से कदम मिलाकर जब चलते हैं उन्हें बोलते हैं मार्चिंग कर रहे हैं, है ना, मार्च बोलते हैं ना उस टाइप से। और दूसरा जुलूस निकालना। तो दोनों मीनिंग ओवर ओवर सेम है, कदम से कदम मिलाना और जुलूस निकालना। तो मार्च की मीनिंग आप समझ गए होंगे। रैली की मीनिंग पता है आपको, प्रोटेस्ट मतलब था विरोध करना। तो यहाँ पर अब देखो बैनर का मतलब पोस्टर हो जाएगा, वही ना, तो पोस्टर ही इसका सिनोनिम हो जाएगा, किसका, बैनर का। और भी अगर आप सिनोनिम सुनना चाह रहे हैं तो सुन लीजिए, जैसे प्लेकार्ड आपने वर्ड सुन रखा होगा, placard, P L A C A R D, है ना, प्लेकार्ड भी इसका सिनोनिम हो जाएगा। पोस्टर इसका सिनोनिम जो आपने लिखा है ये भी इसका सिनोनिम है, यही बेस्ट ऑप्शन है। साइन भी इसको कभी-कभी बोलते हैं, जो एस आई जी एन, ये भी कभी-कभी इसको भी बोला जाता है कि ये स-, इसका सिनोनिम है। कभी-कभी क्या है यूज किया जा सकता है, बट बैनर का जो मोस्ट अप्रोप्रिएट ना, बहुत ही रेलेवेंट और फैमिलियर है, वो पोस्टर है सिनोनिम। ऐसे तो बहुत ही वर्ड होते हैं, जैसे बर्गी आपने वर्ड सुन रखा होगा ना, बर्गी भी ये कहते हैं ना इसे ऑब्सोलीट वर्ड, ऑब्सोलीट मतलब कि अप्रचलन में है ये वर्ड जो मैं बता रहा हूँ, बट इंपॉर्टेंट ज़रूर है। इंसाइन वर्ड आपने सुन रखा होगा, इंसाइन भी इसका सिनोनिम हो जाएगा। इससे पहले एक बार, बहुत पहले की बात है, ये सी एच एस एल की बात है, शायद 2013 या 14 पेपर में आया था जब हम लोग सॉल्व कर रहे थे, उसमें एक ये वर्ड आया था इसका सिनोनिम ना, वैक्सिलम। कैसे बोलेंगे इसे, वैक्सिलम, ये सिनोनिम ध्यान दीजिएगा। ये भी बहुत ही ऑब्सोलीट वर्ड है। ऑब्सोलीट कहने मतलब है कि जो अप्रचलित है, अप्रचलित है, जो अभी फैशन में नहीं है। तो बैनर का जो आपको सिनोनिम फाइंड करना था वो पोस्टर है। So option number fourth is going to be your right answer. आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर सेकंड देखते हैं। क्वेश्चन नंबर सेकंड में फाइंड करना है, ईडियम की बात की जाएगी। देखिए ऑन क्लाउड नाइन, ये ईडियम मैंने बताया था जब इससे पहले किसी एक पेपर में वहाँ पर एक ईडियम आया था, टू वॉक ऑन, एक ईडियम आया था, आपको मैं याद दिला, दिला देता हूँ, टू वॉक ऑन एयर, है ना, ये कुछ ईडियम ऐसे ही आया था, टू वॉक ऑन एयर, ऐसा कुछ ईडियम वहाँ पर आया था, अगर आपने देखा होगा तो, अगर आपने अच्छे से रिवीजन किया होगा तो। तो ये ईडियम आया था, उसके सेम मीनिंग वही थी। क्या है इसका मतलब है टू बी एक्सट्रीमली हैप्पी, है ना, टू बी एक्सट्रीमली हैप्पी, जब बहुत ज़्यादा खुश होना तो उसे बोलते हैं। एक बार मैं फिर से लिख देता हूँ अच्छे से, जो ईडियम इससे पहले वाले पूछ-, पेपर में पूछा गया था वो था टू वॉक टू वॉक ऑन एयर, है ना, इसे बोलते हैं। तो इसका मतलब होता है टू बी एक्सट्रीमली हैप्पी, बहुत ज़्यादा खुश होना। और जब मैं ये ईडियम आपको बता रहा था, उसमें पेपर सॉल्व करा रहा था, तो मैंने ये ईडियम भी बताया था और वही ईडियम आज पूछ भी लिया गया है पेपर में। देखिए तो ये कितना रेलेवेंट मैं आपको चीज़ें बताता हूँ, बस आप अच्छे से चीज़ें देखते रहिए और सुनते रहिए, जो नोट करना है उसे नोट करते रहिए। तो इसका सेम मीनिंग हो जाएगी ऑन क्लाउड नाइन। चाहे आप देखिए वीडियो, जो आप प्रीवियस ईयर वीडियो देखेंगे, प्रीवियस वीडियो देखिए, उस वहाँ पर मैंने ये ईडियम बताया है। जब ये मैंने ये ईडियम चर्चा किया था तो वहाँ पर मैंने इस ईडियम की भी चर्चा की है, वहाँ पर ऑन क्लाउड नाइन की भी। और भी ईडियम है, इसका मतलब होता है बहुत ज़्यादा खुश होना, है ना, एक्सट्रीमली हैप्पी होना। So option number first is going to be your right answer. बाकी और भी ईडियम है खुश होने के से जलता है, जैसे एक और आ जाता है ओवर द मून, है ना, ओवर द मून, इसका भी मतलब वही होता है बहुत ज़्यादा खुश होना, है ना, to be extremely happy, over the moon है उस टाइप से। एक और ईडियम नोट कर लीजिए, एक और ईडियम आता है एज हैप्पी, एज हैप्पी, हालांकि इसमें तो हैप्पी वर्ड ही आ गया है, as happy as a clam, C L A M, है ना, ये भी ईडियम पूछा जाता है, इसका भी मतलब होता है बहुत ज़्यादा खुश होना। और एक और ईडियम है, थोड़ा सा ये ऑब्सोलीट है, ऑब्सोलीट मतलब पुराना है, as happy, as happy as a pig, pig समझते हो ना, वही पिग जो समझ रहे हो, पिग इन मड, है ना, मड, ये भी इसका भी मतलब सेम मीनिंग है, याद रखिएगा, इसका भी मतलब वही है जो खुश होना, यानी ऑन क्लाउड नाइन जो मीनिंग दे रहा है। So option number first is going to be your right answer. आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर थर्ड देखते हैं। क्वेश्चन नंबर थर्ड में फाइंड करना है हमें एंटोनिम। एंटोनिम किसका फाइंड करना है, फीकन का। फीकन का मतलब क्या होता है, वो चीज़ जो उपजाऊ हो, पैदावार हो, इसे बोलते हैं ना, उपजाऊ इसे बोल सकते हैं। प्रॉफिटेबल आपने वर्ड सुन रखा होगा, प्रॉफिटेबल इसका सिनोनिम हो जाएगा प्रॉफिटेबल, यानी फीकन का मतलब होता है उपजाऊ होना, पैदावारी होना, उसे बोलते हैं फीकन। तो फीकन का एंटोनिम हमें फाइंड करना है, यानी उसके अगेंस्ट में जो वर्ड है। तो फीकन के कुछ सिनोनिम हैं, जरा देख लेते हैं फटाफट। जैसे कि आ जाए आपका फर्टाइल, है ना, F E R T I L E, fertile, आपने वर्ड सुन रखा होगा, फर्टाइल हो जाए। फ्रूटफुल तो आपका पता ही है, फ्रूटफुल इसका सिनोनिम हो जाएगा ना, फ्रूटफुल, फ्रूटफुल हो जाएगा इसका सिनोनिम। प्रोडक्टिव भी इसका सिनोनिम हो जाएगा, प्रोडक्टिव, प्रोडक्टिव, प्रोडक्टिव इसका सिनोनिम हो जाएगा। प्रोलिफरेशन वर्ड सुन रखा है, प्रोलिफरेट करना, P R O L I F E R A T I O N, है ना, प्रोलिफरेशन भी इसका सिनोनिम हो जाएगा। और भी वर्ड सुनते रहिएगा। प्रोलिफिक इसी से बना है, प्रोलिफिक, है ना, याद आ रहा है, प्रोलिफिक भी इसी से बना है, तो ये भी इसका सिनोनिम हो जाएगा। थ्राइविंग वर्ड आपने सुनी रखा होगा, थ्राइविंग, बहुत सारे सिनोनिम मैं आपको बता देता हूँ, अच्छा खासा रिवीजन आपका करा देता हूँ यहाँ पर। थ्राइविंग वर्ड भी इसका सिनोनिम हो जाएगा। तो फीकन का मतलब होता है उपजाऊ, पैदावार, तो उसका हमें एंटोनिम फाइंड करना है, तो उसका मतलब क्या हो जाएगा, बैरन। बैरन मीन्स होती है बंजर, है ना, बंजर हो जाए या इनफर्टाइल हो जाए। इनफर्टाइल, फर्टाइल होता है उपजाऊ, और उसके पहले इनफर्टाइल I N लगा दो तो वो क्या हो जाएगा, जो उपजाऊ ना हो, इनफर्टाइल जिसे बोलते हो, तो इनफर्टाइल हो जाएगा। बैरन का सिनोनिम और भी होता है, एक होता है स्टेराइल वर्ड आपने सुन रखा है क्या, स्टेराइल करना, स्ट्राइल बेसिकली किसी को जब इनकॉम्पिटेंट कर दिया जाता है ना, इनकॉम्पिटेंट कर दिया, उसे भी स्ट्राइल बोलते हैं। डेजर्ट भी बैरन का सिनोनिम हो जाएगा, क्योंकि डेजर्ट रेगिस्तान होता है, रेगिस्तान में कहाँ कुछ उपजाऊ होता है। तो बैरन के सिनोनिम भी मैंने बता दिए, फीकन के भी मैंने सिनोनिम बता दिया। जीनियल का मतलब आप समझते हो क्या होता है? जीनियल का मतलब होती है बहुत ही फ्रेंडली होता है, बहुत ही फ्रेंडली हो, जो एफेबल टाइप का है ना, affable, A double F A B L E. जैसे मैंने बोला फ्रेंडली, तो फ्रेंडली मैं नहीं लिखूंगा क्योंकि फ्रेंडली तो आपको पता ही है। कॉर्डियल आपने सुन रखा होगा, है ना, कॉर्डियल भी इसका सिनोनिम हो जाएगा, कॉर्डियल। सो कॉर्डियल भी जीनियल का सिनोनिम हो जाएगा। बाकी पोलाइट का वर्ड आपको मीनिंग पता ही है, रूड का भी मीनिंग पता है। पोलाइट मीन्स होता है काइंड, जो दयालु हो, रूड मीन्स जो रूखा हो, है ना। सो ऑप्शन नंबर थर्ड का आंसर क्या हो जाएगा, फोर्थ हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर फोर्थ देखते हैं। क्वेश्चन नंबर फोर्थ में फाइंड करना है, वन वर्ड सब्सटीट्यूशन की बात की जा रही है। यहाँ पर लिखा है the state of being subject to death. ध्यान दीजिएगा सब्जेक्ट के साथ प्रेपोजिशन टू ही आता है और इसकी मीनिंग क्या होती है, लाइकली टू, है ना। ध्यान दीजिएगा इसकी मीनिंग क्या होती है, लाइकली। लाइकली टू बोल दो या फिर कंसीडर्ड बोल दो, यानी एक ऐसी स्टेट जिसे कंसीडर किया जाए, क्या डेथ कंसीडर की जाए, तो अब उसे क्या बोलेंगे, मौत की तरह कंसीडर किया जाए तो उसे क्या बोलते हैं, मॉर्टेलिटी ही बोलेंगे, जाहिर सी बात है ना। जो मर जाए उसे तो मॉर्टेलिटी ही बोलेंगे, इतना आसान है ये तो। तो अब अगर आसान है आपके लिए तब होगा जब आपको ये मीनिंग पता होगी सब्जेक्ट टू का मतलब क्या होता है। तो ध्यान दीजिएगा इस चीज़ को, मैंने मीनिंग बता दिया आपको। तो यहाँ पर क्या हो जाएगा, मोर्टेलिटी हो जाएगा। डेडली, डेडली मीन्स होती है घातक, घातक खासकर डेडली जो यूज किया जाता है वर्ड, ये बेसिकली वीपन के लिए यूज किया जाता है, जो औजार होते हैं बहुत ही घातक, उस टाइप से डेडली यूज किया जाता है, जानलेवा टाइप को बोल देते हो। मॉर्बिडिटी, मॉर्बिडिटी बेसिकली ये होती है डिजीज़ के लिए, हम बेसिकली बीमारी के लिए यूज करते हैं। कोई ऐसी बीमारी जैसे पहले से पहले आ, कई सालों पहले बीमारी आई थी जो कहते नहीं बहुत ज़्यादा हो जाए, जैसे कोरोना ही ले लो अभी, ये मॉर्बिडिटी टाइप का, बहुत ज़्यादा लोग मर रहे हैं और नहीं मर रहे हैं इस टाइप से, तो ये है मॉर्बिडिटी, है ना, उसे डिजीज़ से रिलेटेड होता है। इमॉर्टैलिटी मतलब मॉर्टल मीन्स होता है मरने वाला, उससे पहले इम लगा दिया, ना मरने वाला, यानी नश्वर जो सो जो अमृत हो, जो जो कभी ना मरे, उसे बोलते हैं इमॉर्टैलिटी, है ना। तो ये सारे मीनिंग भी हम आपको बता दिया। आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर फाइव देखते हैं। क्वेश्चन नंबर फिफ्थ में फाइंड करना है सेंटेंस इनडायरेक्ट। ध्यान दीजिएगा, लिखा the counter clerk asked the visitor, counter clerk ने विजिटर से पूछा, क्या पूछा, व्हाट इज़ योर नेम। देखिए अब हमारा ये रिपोर्टेड स्पीच है, ये हमारा इंट्रोगेटिव फॉर्म में है। हमें क्या करना होता है, जब हमारा नरेशन हम डायरेक्ट से इनडायरेक्ट बनाते हैं तो जो इंट्रोगेटिव फॉर्म होता है उसे असर्टिव में कर लेते हैं। तो देखो यहाँ तो बड़े आसानी से कर लोगे, बट एक थोड़ा सा कॉन्सेप्ट है सीख लीजिए। जैसे मैंने कहा यहाँ पर लिखा है व्हाट इज़ योर नेम, ये इंट्रोगेटिव फॉर्म में है, तो इसको पहले सबसे पहले आप असर्टिव फॉर्म में बना लो। देखो कैसे बनता है, मैं बता रहा हूँ। ये व्हाट योर क्या हो जाएगा, व्हाट योर नेम इज़, ये हमारा असर्टिव हो गया। अब इसी को कन्वर्ट कर दो। इज़ हमारा यहाँ पर क्या है, प्रेजेंट में है, तो इसको किसमें करना है, पास्ट में कर देना है। ध्यान दीजिएगा। तो एक ऑप्शन यहाँ पर क्या होना चाहिए था, बिल्कुल सही जो इसका नरेशन का इनडायरेक्ट जो होना चाहिए था वो ये होना चाहिए था, the counter clerk asked the visitor, यहाँ तक होना चाहिए था, व्हाट हिज नेम वॉज, यहाँ हो जाना चाहिए था, व्हाट हिज नेम वॉज होना चाहिए था। बेसिकली यहाँ पर ये होना चाहिए था what, what his name was, है ना, बट नहीं है तो यहाँ पर हिज नेम से भी हमारा काम सही चल रहा है, बिल्कुल सही ऑप्शन है, ठीक है, क्योंकि मीनिंग निकलती है, सेंस निकलता है, इसलिए मैं कहता हूँ कि हमेशा रूल मत रटो, क्योंकि लोग जो रूल रटते हैं वही लोग गच्चा खा जाते हैं। रूल नहीं रटना है हमें, वहाँ पर सेंस भी देखना है। तो देखो सेंस बिल्कुल निकल रहा है और आंसर भी है। यहीं पर जो लोग रूल रटाते हैं आपको, समझ लीजिए आप क्या पढ़ते हो क्या पढ़ समझते हो, तो रूल नहीं रटना है यहाँ पर। बाकी देखो ऑप्शन कैसे एलिमिनेट करोगे, हमें पता है यहाँ पर लिखा था आस्क्ड पास्ट इंडेफिनिट टेंस है, यहाँ पर आस्क कर दिया गलत कर दिया, हैज़ आस्क कर दिया गलत कर दिया, इज आस्किंग कर दिया गलत कर दिया, तीनों के तीनों आंसर गलत हो गए, चौथा आंसर मार दो। कई तरीके मैं बता रहा हूँ आपको, ऑप्शन एलिमिनेशन से भी कर सकते हो, अपने कॉन्सेप्ट क्लियर करके भी कर सकते हो, सीधे सीधे आपका आंसर दिख जाएगा। आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर सिक्स देखते हैं। क्वेश्चन नंबर सिक्स में फाइंड करना है, सेंटेंस इंप्रूवमेंट की बात की जा रही है, क्या कोई इंप्रूवमेंट की रिक्वायरमेंट है ये देखना है। लिखा है what were the examples that the writer, what were the examples, examples क्या थे। जनरली जो होता है व्हाट जो होता है वो इसका कोई जेंडर नहीं होता है। इसके बाद देखो व्हाट वर भी आ जाएगा, व्हाट वाज भी आ सकता है। जैसे मैं बोलूँ who is there, who are there, दोनों सही है, बट कॉन्टेक्स्ट अलग अलग हो जाएगा सबका। तो यहाँ पर लिखा what are the examples, actual में एग्जाम्पल्स की बात की जा रही है, तो यहाँ पर व्हाट वर लिखा है, बिल्कुल सही है। What were the examples that the writer gave to proved, अब हमें पता है टू प्लस बी वन है नहीं, टू के साथ कौन सी वर्ब आती है, टू के साथ वर्ब की बी वन फॉर्म आती है, दुनिया जानती है, आप सभी जानते हैं, तो बिल्कुल ईजी है। क्या लिखा होना चाहिए यहाँ था, गेव टू प्रूव, प्रूव्ड ना होकर क्या होना चाहिए था, प्रूव होना चाहिए था। देख लीजिए किसमें है, जो लिखा है वो तो गलत है ही है, तो ये जो गलत है वो भी गलत हो जाएगा। Given to proven, given to prove, अब गिवन तो हम नहीं लगा सकते हैं, क्यों, क्योंकि वर्ब की थर्ड फॉर्म बिना हेल्पिंग वर्ब के आएगी नहीं, या तो ये एडजेक्टिव बने तब, तो यहाँ पर तो ऐसा कुछ सेंस आ नहीं रहा, इसलिए भी ऑप्शन गलत हो जाएगा। Give for providing his point, यहाँ से इससे बेटर है कि पर्पज़ आप दिखाने के लिए गिव टू लगाइए, गिव, गिव टू। दूसरा यहाँ पर गिव भी नहीं लगाएंगे क्योंकि गिव दे रखा है यहाँ पर, बात की जा रही है पास्ट की। देखो कितने सारे ऑप्शन सब गलत हो गए। ऑप्शन एलिमिनेशन सबसे बेस्ट ऑप्शन होता है, बेस्ट प्रोसेस भी होता है। तो क्या हो जाएगा, give to prove his point, यानी option number fourth is going to be your right answer. Moving on next question number seven. Question number seven में फाइंड करना है, फिलर की बात की जा रही है यहाँ पर, समझिएगा अच्छे से पॉइंट को। यहाँ पर लिखा है द गवर्नमेंट हैज़ हार्डेंड, ध्यान दीजिएगा सेंटेंस को समझिएगा, द गवर्नमेंट हैज़ हार्डेंड यहाँ पर लिखा है। हार्डन मतलब कि किसी चीज़ को मजबूत कर देना और सख्त बना देना। हार्डन किससे बना, हार्ड से। हाँ, ध्यान दीजिएगा हार्ड एडजेक्टिव था, इसमें एन एन लगा दिया। ये हार्डन जो है वो हमारी बी वन फॉर्म है, हार्डेंड जो है ये जो लिखा है ये हमारी थर्ड फॉर्म है और इसकी सेकंड फॉर्म भी यही होती है हार्डेंड।
तो यहाँ पर लिखा है हैज़, हैज़ के बाद वर्ब की थर्ड फॉर्म आती है, इसलिए हमने इसको थर्ड फॉर्म बोल दिया। तो government has hardened its, possessive adjective है क्या? अब यहाँ पर हमें पता ना, यहाँ पर कोई ना कोई नाउन ही आएगा, ये बात याद रखिएगा। क्यों? क्योंकि पजेसिव एडजेक्टिव के बाद नाउन ही तो आते हैं। अब देखो लिखा है अगेंस्ट प्रपोजिशन है, अगेंस्ट द एजिटेटर्स, एजिटेटर्स जो होते हैं जो हमारे विद्रोही होते हैं उनके, एंड इम्पोज्ड अ कर्फ्यू। ध्यान दीजिएगा कर्फ्यू के लिए हमेशा इम्पोज ही लगाया जाता है, इम्पोज किया जाता है कर्फ्यू। कर्फ्यू जहाँ पर बोलते हैं ना कर्फ्यू लग गया, तो उसे क्या बोलेंगे, इम्पोज कर्फ्यू ना, इम्पोज द कर्फ्यू, इस टाइप से। तो imposed a curfew in the area. अब ध्यान दीजिएगा the government has hardened its against the agitators, agitators के खिलाफ कुछ तो मजबूत किया होगा, क्या मजबूत किया है उन्होंने, और कर्फ्यू भी उन्होंने इम्पोज कर दिया है उस एरिया में। तो देखिए बियरिंग, बियरिंग का मतलब क्या होता है, ज़रा मीनिंग समझिएगा। बियरिंग की दो मीनिंग होती है, एक तो बियरिंग आप जब समझते हो जो बियरिंग मतलब बियर करना, सहन करना जिसे बोलते हैं। दूसरा अगर ये नाउन बन जाए तो जो लोग आप लोग बोलते रहते हो कि बैरिंग टूट गई साइकिल की, गाड़ी की, कार की, तो बैरिंग एक्चुअल में कुछ नहीं होता, वो बियरिंग होता है, है ना। बेयरिंग को ही बैरिंग बोलते हैं हिंदी में लोग गाँव, और जो बोलते बोलते इतना ज़्यादा फेमस, फेमस हो गया, मतलब इतना ज़्यादा फैमिलियर हो गया कि हम लोगों को इंग्लिश आते हुए भी हम उसे बैरिंग ही बोलते हैं। बियरिंग होता है जबकि वो, याद रखिएगा इस टाइप से नहीं होता है, इस टाइप से बना होता है इस टाइप से। तो ये, ये, ये एक्चुअल में बियरिंग है, ये बैरिंग नहीं है। आप प्रोनाउंसिएशन ध्यान दीजिएगा। तो बियरिंग की भी मैंने मीनिंग बता दिया। ओरिएंटेशन क्या होता है समझिए, बताइए जरा, ओरिएंटेशन का मतलब क्या समझते हैं आप? ओरिएंटेशन मतलब बेसिकली होता है इंटरेस्ट आपका, है ना। आपका क्या ओरिएंटेशन है, आपकी अभिरु-, अभिरुचियाँ जैसे बोलते हो, अभिरुचियाँ या फिर इंटरेस्ट जैसे बोलते हो ना, तो ओरिएंटेशन हो गया। तो यहाँ पर कोई गवर्नमेंट इंटरेस्ट नहीं दिखा रही थी, कोई सहन नहीं कर रही थी। स्टांस मीन्स होता है लुक आपका, है ना, बोलते हैं दृष्टिकोण आपका क्या है, रवैया क्या है आपका, रुख क्या है आपका, तो उसे बोलते हैं स्टांस, याद रखिएगा। एटीट्यूड आपका क्या है, तो क्या कहेगा, the government has hardened its stance. उसने देखो यहाँ पर स्टांस क्या है, नाउन है बिल्कुल, यहाँ पर नाउन भी आएगा। The government has hardened its stance against the agitators and imposed a curfew in the area. Stance means मैंने मीनिंग आपको बता दिया। मैनर के कई मीनिंग होते हैं, समझिएगा। मैनर तो आपका एक तो ये होता है way of talking, way of behaving, उसे बोलते हैं ना मैनर, तो व्यवहार टाइप का। तो option number third is going to be your right answer. आगे बढ़ते हैं, moving on next question number eight. Question number eight में हम फाइंड करना है एंटोनिम। एंटोनिम किसका, हार्मनी का। अब हार्मनी का मतलब होता है ना बहुत ही सामंजस्य होना, सामंजस्य। हार्मनी पार्ट्स ऑफ स्पीच में नाउन है, याद रखिएगा। तो इसका मतलब होता है सामंजस्य, सद्भाव जैसे बोलते हो, सद्भाव बोल दो, है ना, सद्भाव बोल दो या सामंजस्य बोल दो या तालमाल, तालमेल बोल दो, तो बहुत ही मेरा उनका तालमेल बैठा है ना, तो इस टाइप से तालमेल भी बोल देते हैं। किसका, हार्मनी का। सद्भाव हो जाए, तालमेल हो जाए, सामंजस्य हो जाए, है ना, इस टाइप से, मतलब कि अ बैलेंस्ड अरेंजमेंट। ध्यान दीजिएगा, हार्मनी का मतलब हो जाएगा अ बैलेंस्ड अरेंजमेंट, इसे बोलेंगे हार्मनी। तो हार्मनी का हमें फाइंड करना था यहाँ पर एंटोनिम, एंटोनिम फाइंड करना है, बात याद रखिएगा। सबसे पहले मीनिंग इसके देख लेते हैं, सिनोनिम देख लेते हैं। मतलब एक वर्ड आपने सुन रखा होगा रैपर, है ना, R A double P O R T, इसको जब पढ़ेंगे तो यहाँ पर टी साइलेंट खा जाएँगे, यानी रैपर पढ़ेंगे, रैपर्ट मत पढ़ेंगे। R A double P O R T को हम रैपर पढ़ेंगे। हमारा उनके बीच बहुत ही खास रैपर है ना, इस टाइप से रैपर हमारा इसका सिनोनिम हो जाएगा हारमोनी का। यूनिसन वर्ड आपने सुना होगा क्योंकि इससे पहले भी पेपर में पूछा गया था। यूनिसन का भी मतलब होता है साथ साथ, है ना, समान टाइप का। अब बाकी सिनोनिम जो इंपॉर्टेंट है सुन लीजिए। जैसे आपने एक वर्ड सुन रखा होगा, सुन क्या, ये तो बहुत ही ईजी है, इक्वी इक्विलिब्रियम, हाँ इक्विलिब्रियम होता है बिल्कुल, E Q I L I B R I U M. इसकी कुछ स्पेलिंग अगर मिस्टेक हो तो देख लीजिएगा, मुझे लगता है यही स्पेलिंग होती है इक्विलिब्रियम की। और यूनिफॉर्मिटी आपने वर्ड वर्ड सुन रखा होगा, यूनिफॉर्मिटी, यूनिफॉर्मिटी भी इसका सिनोनिम हो जाएगा, यूनिफॉर्मिटी भी इसका सिनोनिम हो जाएगा। सिमेट्री वर्ड आपने सुनी रखा होगा, है ना, सिमेट्री, सिमेट्री भी इसका सिनोनिम हो जाएगा। और भी वर्ड आकर सुन, कॉन्सोनेंस आपने वर्ड सुन ही रखा होगा इसका, इन कॉन्सोनेंस विथ बोलते हैं, in consonance with, in consonance with, sorry in consonance with, इसे कुछ लोग कॉन्सोनेंस बोलते हैं, कुछ लोग कॉन्सोनेंस बोलते हैं, दोनों सही हो जाएगा ना। Consonance with, N A N C E है यहाँ पर, ध्यान दीजिएगा। गुडविल समझते ही हो, गुडविल है ना, गुडविल हो जाए, ये भी इसका सिनोनिम हो जाएगा, गुडविल हो जाएगा। किनशिप आपने वर्ड सुन रखा होगा, किनशिप भी इसका सिनोनिम हो जाएगा, किनशिप हो जाएगा। रैपर मैंने आपको बता ही दिया। सॉलिडारिटी भी इसका सिनोनिम हो जाएगा, कितना अच्छा वर्ड है सॉलिडारिटी, है ना, सॉलिडारिटी भी इसका सिनोनिम हो जाएगा। एकॉर्ड आपने सुनी रखा होगा, एकॉर्ड, एकॉर्ड भी इसका सिनोनिम हो जाएगा। कोऑर्डिनेशन बिल्कुल आसान है, ये भी इसका सिनोनिम हो जाएगा। तो बहुत सारे सिनोनिम मैंने आपको बता दिए हैं हारमोनी के। हारमोनी का हमें एंटोनिम फाइंड करना है। अब हारमोनी मतलब होती है बहुत ही सामंजस्य, तालमेल, है ना, बहुत ही साथ साथ टाइप का, सद्भाव टाइप का, तो उसका एंटोनिम क्या हो जाएगा, हेटेड मतलब, है ना, घृणा टाइप का। So option number third is going to be your right answer. Rapport इसका सिनोनिम हो जाएगा, पीस भी इसका सिनोनिम हो जाएगा, फ्रेंडशिप भी इसका सिनोनिम हो जाएगा। तो बाकी तीनों ऑप्शन मोर एवर सेम है। आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर नाइन देखते हैं। क्वेश्चन नंबर नाइन में हमें फाइंड करना है पैराजम्बल। सीरीज आजकल हम अपनी क्लास में चला रहे हैं, इसको ज्वाइन करना है कर सकता है ना। तो कैसे इनको शॉर्ट वे में किया जाए ये हमें बता रहे हैं क्लास में। कुछ ट्रिक्स होती हैं यहाँ पर भी बताते रहते हैं, बाकी क्लास में हम अच्छे से कराते हैं। तो अब हमें देखना है कि स्टेटमेंट जो हमें ये पैसेज को स्टार्ट कर रहा हो। अब देखना है बात यह है कि यहाँ पर क्या लिखा है। इंस्पेक्टर, सबसे पहले पढ़ते हैं ऑप्शन नंबर वन से। Inspector, were you sleeping when the robbers enter the bank. ध्यान दीजिएगा, इंटर के साथ प्रपोजिशन हम नहीं लगाते हैं कब, जब किसी स्थान पर प्रवेश किया जा रहा हो। इंटर के साथ हम प्रपोजिशन नहीं लगाते हैं कब, जब हम किसी स्थान पर प्रवेश कर रहे हों। अगर किसी समझौते में दो देश प्रवेश करते हैं तो वहाँ पर इंटर इंटू लगा देते हैं इस टाइप से, बट इंटर के साथ प्रपोजिशन हम तब नहीं लगाएंगे जब हम किसी प्लेस पर इंटर कर रहे होंगे। तो लिखा है इंस्पेक्टर वर यू स्लीपिंग, क्या तुम सो रहे थे। When the robbers enter the bank, जब रॉबर ने, जब लुटेरों ने बैंक में इंटर किया। ये किसने कहा, इंस्पेक्टर ने पूछा, है ना।
जाहिर सी बात है गार्ड से पूछा होगा। अब देखो लिखा है गार्ड, इसके बाद क्या लिखा है, guard the iron grill lock was broken and the bank looked ransacked. Ransacked means होते तहस नहस, है ना, रैनसैक्ड मीन्स होता है तहस नहस। But the robbers could not take away anything as I heard return quickly. तो यहाँ पर ये इसका मतलब है ए के बाद बी नहीं होगा, ए से तो पक्का स्टार्ट होगा, क्योंकि यहाँ पर उसने क्वेश्चन पूछा सबसे पहले इंस्पेक्टर साहब ने गार्ड से, तो ए से तो पक्का स्टार्ट करेगा, तो सी से नहीं स्टार्ट होगा, बी से नहीं स्टार्ट होगा, दोनों ऑप्शन खत्म हो गए हमारे पास। ए बी ए बी हमारे पास अब बचा ए डी या ए बी, तो हमें पता है ए के बाद बी नहीं आएगा, ए के बाद बी तो नहीं आ रहा है क्योंकि ऑप्शन ही नहीं मैं, ओ सॉरी मैच ही नहीं कर रहा है, तो ए के बाद बी तो नहीं आने वाला। अब ए के बाद डी ही आएगा क्योंकि एक ही हमारे पास ऑप्शन बचा है, इसलिए आंसर सही हो जाएगा। कितना आसान तरीका है, अब चाहे आपके पास टाइम हो तो पढ़ लीजिए क्योंकि ये बेहद आसान है। अगर मैं इस पर ज़्यादा टाइम नहीं स्पेंड करूँगा क्योंकि चीज़ें आसान है, समझ जाओगे। आगे बढ़ते हैं, moving on next question number ten. Question number ten में फाइंड करना है एरर, क्या कोई एरर है? द आर्मी मार्च्ड फेयरलेस। अब ध्यान दीजिएगा, the army marched, march means होती है मूव। अभी जो मैंने बताया था मार्च क्या होती है, कदम से कदम मिलाकर चलना, और सैनिक के बारे में मैंने बताया था, देखो वहीं पर ये यूज की गई है। द आर्मी मार्च्ड, अब marched how, fearless, fearless parts of speech में एडजेक्टिव है, आपको पता है जो एडजेक्टिव होता है, adjective is a word which qualifies a noun और प्रोनाउन। एडजेक्टिव एक ऐसा वर्ड होता है जो क्वाली किसको क्वालिफाई करता है, नाउन या प्रोनाउन को क्वालिफाई करता है। बट ये यहाँ पर हमें एक ऐसा वर्ड चाहिए जो मार्च यानी वर्ब को क्वालिफाई करे, और वर्ब को क्वालिफाई करने के लिए आपको पता है कौन सा वर्ड होना चाहिए था, एडवर्ब होना चाहिए था। यही जो हमारा फेयरलेस है एडवर्ब ऑफ मैनर को रिप्रेजेंट करता है, हाउ के मीनिंग दे रहा है ना, द आर्मी मार्च्ड फेयरलेस ना होकर क्या हो जाएगा, फेयरलेसली हो जाएगा। एडजेक्टिव में जब हम एल वाई लगा देते हैं तो एडवर्ब बन जाती है, याद रखिएगा। तो यहाँ पर फेयरलेस ऑलरेडी लिखा है, फेयरलेस एडजेक्टिव है, और इसी में हम क्या लगा देंगे, एक एल वाई यूज कर देंगे, जोड़ देंगे, तो वही हमारा क्या हो जाएगा, आंसर हो जाएगा। तो क्या हो जाएगा, ई एल वाई यानी फेयरलेसली। फिर से मैं लिख देता हूँ साफ साफ, फेयरलेसली तो लिखा ही है, फेयरलेस तो लिखा ही है, और इसमें ई एल वाई जोड़ दो फेयरलेसली हो जाएगा, ये एडवर्ब हो जाएगी, है ना। तो ये पार्ट्स ऑफ स्पीच में एडजेक्ट एडवर्ब हो जाएगी, यही हमें रिक्वायरमेंट यहाँ पर थी। तो ऑप्शन नंबर किस ऑप्शन में एरर है, फेयरलेस ना होकर यहाँ पर फेयरलेसली होना चाहिए था। यहाँ पर option number second is going to be your right answer, बिल्कुल सही है। लिखा है towards the enemy cantonment, cantonment means होता है छावनी, है ना। तो दुश्मन की छावनी की तरफ कदम से कदम मिलाकर हमारी आर्मी जो है बढ़ी थी इस टाइप से। तो कैसे बढ़ी थी, निर्भीक बढ़ी थी, है ना, निर्भीक, निडर, बिल्कुल। वैसे भी हमारी आर्मी जो है ना शेर है, बहादुर है, लायन है, तो निडर हमेशा रहती है, कभी नहीं डरती है। आगे बढ़ते हैं question number ten, question number eleven देखते हैं। क्वेश्चन नंबर इलेवन में फाइंड करना है, फिर अगेन एरर फाइंड करनी है, देखते हैं क्या इसमें एरर है। लिखा है सेवरल। अब देखिए हर एक पार्ट्स को समझिएगा, हर एक पार्ट को समझिएगा। सेवरल एक ऐसा डिटर्मिनर है, इसके बाद हमेशा काउंटेबल वाला नाउन आता है, यानी एक ऐसा नाउन आता है जो हमेशा काउंटेबल यूज होगा, यानी प्लूरल होगा। हमें समझिएगा, सेवरल के बाद हमेशा काउंटेबल नाउन के यूज किया जाता है, यानी ऐसा नाउन जिसे आप काउंट कर सकते हो और वो हमेशा प्लूरल फॉर्म में यूज किया जाएगा। तो सेवरल डिटर्मिनर है, याद रखिएगा। सेवरल स्टार्स, कैसे स्टार्स? प्रोमिनेंट, यानी प्रोमिनेंट मीन्स होते हैं विश्वविख्यात, जैसे बोलते हो फेमस। तो several prominent film stars हैव, अब देखो प्लूरल है तो हैव बिल्कुल सही है, हैव के साथ वर्ब की थर्ड फॉर्म आती है, बिल्कुल सही। Have appeared on television, television पर अपीयर्ड हुए, उसका रीज़न क्या है चलिए देखते हैं क्या करने के लिए। On behalf of awareness, awareness के बिहाफ पर, about hand hygiene, about hand hygiene, hygiene सबसे पहले समझ लीजिए, हाइजीन की स्पेलिंग याद रखिएगा, कई बार पूछी गई है। अब देखिए कितना इलॉजिकल सेंटेंस है, सेंटेंस तो मीनिंग ही नहीं समझ आ रही। पहली बात तो मुझे यहाँ तक तो मीनिंग समझ में आई, यहाँ तक तो मीनिंग समझ में आई, ये यहाँ तक, बट इसके बाद ये मीनिंग तो नहीं समझ में आ रही है। अब ज़रा आप ही दिमाग लगाओ, ऑन बिहाफ ऑफ का मतलब होता है किसी की जगह पर। अब किसी की जगह पर देखो ये जो फिल्म स्टार्स आए ये क्या है, अवेयरनेस की जगह पर आए, कितना इलॉजिकल सेंटेंस है, मतलब कोई तुक है ही नहीं। तो अवेयरनेस की जगह पर नहीं आए उनको। अब देखो यहाँ पर कई मीनिंग हो सकते हैं, ये ऑन बिहाफ ऑफ तो गलत हो जाएगा। जैसे मैं कहूँ वो उसकी जगह पर आए, जैसे मैं कहूँ कि आप जैसे रिप्रेजेंटेटिव हैं किसी कंपनी के और आप नहीं गए, आपकी जगह पर कोई आपका मेंबर चला गया, कोई आपका वर्कर चला गया, तो वो worker on behalf of your हो जाएगा ना, on behalf of you sorry हो जाएगा, आपके, आपकी जगह पर हो जाएगा। कोई कंपनी है वहाँ पर कुछ भी यूज़ कर सकते हो, इसका मतलब होता है on behalf of, on behalf of somebody something, यानी समबडी के लिए भी यूज़ कर सकते हैं, समथिंग के लिए भी यूज़ कर सकते हैं। इसका मतलब है की जगह पर, की जगह पर, तो अवेयरनेस की जगह पर उन्होंने ये क्या ये बना दिया, कितना इलॉजिकल मीनिंग है। तो इसका मीनिंग क्या होना चाहिए था, several prominent film stars have appear, television पर अपीयर्ड हुए, उसका रीज़न क्या करने के लिए, कुछ करने के लिए, अवेयरनेस अबाउट हैंड हाइजीन। अब यहाँ पर ऑन बिहाफ ऑफ हटाकर आप कुछ भी रख दो तो मीनिंग निकल आएगी। जैसे मैं यहाँ पर अगर रख दूँ टू मेक पीपल अवेयर, है ना, to make, to make people, people aware, aware of, aware of hand hygiene, ये बिल्कुल ये सेंटेंस सही हो जाएगा। तब तो ये एक तरीका, ये तरीका है कि सही कर लो। दूसरा तरीका अगर आप इसी को करना चाह रहे हो तो क्या, अगर आप अवेयरनेस रखना चाह रहे हो तो लिख दो to create, to create an awareness, है ना, एन अवेयरनेस हो जाएगा, अवेयरनेस अबाउट हैंड हाइजीन, देखो ये भी सही हो जाएगा। तो कई तरीके हैं, बिल्कुल जो, जो लिखा है ऑन बिहाफ ऑफ ये गलत तरीके से लिखा है। तो आप समझिएगा कैसे हमें प-, फाइंड करना है, कैसे हमें एग्जाम, एग्जामिनर के दिमाग से खेलना है चीज़ें, ये भी हमें आनी चाहिए, हमें सेंस भी निकाल के आना चाहिए, हमारा अपना कॉन्सेप्ट भी क्लियर होना चाहिए। हर चीज़ें आप क्लियर करके रखो कि हम कैसे चीज़ों को पकड़ पाएँ, कैसे लॉजिक वे में काम कर पाएँ, इस चीज़ को समझिएगा, है ना। तो क्या एरर होनी चाहिए थी यहाँ पर, यहाँ पर जो एरर लिखा है ऑन बिहाफ ऑफ ना होकर कुछ भी आप जो मैंने ऑप्शन बताए हैं इनमें से कोई भी ऑप्शन आप यूज कर सकते हो आसानी से, आप इसका मीनिंग भी निकल आएगा और सेंटेंस पूरा भी हो जाएगा। सो ऑप्शन नंबर फोर्थ, इसलिए इन्होंने आंसर भी दिया है ऑप्शन नंबर फोर्थ में, ऑन बिहाफ ऑफ अवेयरनेस ना हो जाएगा, यहाँ पर गलती हो जाएगी, समझिएगा, है ना। So option number fourth is going to be your right answer. उम्मीद है सबको समझ में आ रहा हो अच्छे से। आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व देखते हैं।
क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व में फाइंड करना है, वन वर्ड सब्सटीट्यूशन की बात की जा रही है। यहाँ पर लिखा है, लिखा है a musical composition made up a series of songs और शॉर्ट पीसेस, मतलब कई टाइप की धुनें अगर आप उनको एक ही, एक ही लाइन में पिरो देते हो उनको क्या बोलते हो, तो उनको मेडली बोलते हैं। तो बहुत ही चिर परिचित वर्ड है, मेडली बोलते हैं, कितना आसान है, है ना। तो क्या बोलेंगे उसे, मेडली बोलेंगे। Musical composition made of a series of songs और शॉर्ट पीसेस, तो उसे मेडली बोलते हैं। बहुत ही इंपॉर्टेंट है, याद रखिएगा, पूछा गया है कई बार ये। जैसे उसे ऐसे जनरली मेडली की मीनिंग जो होती है उसका मतलब होता है मिक्सर, मिक्सर कर देना, मिक्सर जो बोलते हैं ना, मिक्सर कर देना, मिक्सर ऑफ डिफरेंट थिंग्स, उसे हम मेडली बोलते हैं। और म्यूजिक के सेंस में हम यही यूज कर लेते हैं, तो यहाँ पर मीन लिखा भी वही बात है ना, तो medley is going to be your right answer. Lyric क्या होते हैं, लिरिक बोल होते हैं ना, किसी जो म्यूजिशियन होते हैं उनके लिरिक क्या है, बोलते नहीं लिरिक क्या है, बोल क्या है। बैंड समझते हो, बैंड जो वाला स्मॉल ग्रुप ऑफ म्यूजिशियन होता है उसे बैंड बोलते हैं। ऑर्केस्ट्रा भी सेम बैंड जैसा ही होता है, बट थोड़ा सा ये डिफरेंट लेवल पर का होता है ऑर्केस्ट्रा। इसमें एक ऐसा इंसान होता है जो सारा इंस्ट्रक्शन देता है, बैंड में तो ऐसा नहीं होता है, ऑर्केस्ट्रा बड़े लेवल का है। तो ऑर्केस्ट्रा से बना है ऑर्केस्ट्रेट एक वर्ब, यानी बहुत ही चीज़ों को सही ढंग से सामंजस्य में बैठाकर, यानी बहुत ही सटीक और बहुत ही सही तरीके से चीज़ों को करना, ऑर्गेनाइज करना, उन्हीं को बोलते हैं ऑर्केस्ट्रेट करना। इसीलिए उसका नाम दिया गया है ऑर्केस्ट्रा, और उसी से बनी है वर्ब ऑर्केस्ट्रेट, याद रखिएगा। आगे बढ़ते हैं, moving on next question number thirteen. Question number thirteen में फाइंड करना है हमें सिनोनिम। किसका सिनोनिम फाइंड करना है? एब्जॉल्व। एब्जॉल्व का मतलब क्या होता है पहले बताइएगा। एब्जॉल्व का मतलब होता है माफ़ कर देना, है ना। एब्जॉल्व, अब समझिएगा जरा, एब्जॉल्व जैसे मैं बोला एब्जॉल्व कैसे, जैसे पढ़ते हैं ऐसे पढ़ दो, एब्जॉल्व समबडी, है ना, एब्जॉल्व समबडी ऑफ समथिंग होता है, याद रखिएगा। यानी एब्जॉल्व के साथ प्रपोजिशन कौन सा लगता है, ऑफ लगता है, रखिएगा। Absolve somebody, absolve somebody of something, इस टाइप से। तो किसी को किसी चीज़ से माफ़ कर देना है ना, माफ़ कर देना जिसे बोलते हैं ना, माफ़ी कर देना, क्षमा कर देना, इस टाइप से। तो अब्जॉर्ब का मतलब क्या हो जाएगा, क्षमा कर देना, माफ़ कर देना। हमें यहाँ पर फाइंड करना है सिनोनिम, बाकी सिनोनिम इसके देख लेते हैं। एक्सोनरेट वर्ड आपने एक सुन रखा होगा, सुना है क्या? E X O N E R A T E, exonerate word आपने सुन रखा है, काफ़ी इंपॉर्टेंट वर्ड है। डिस्चार्ज भी इसका सिनोनिम हो जाता है, बट थोड़ा सा दूर का हो जाता है डिस्चार्ज, है ना, डिस्चार्ज करना, माफ़ कर देना या छुटकारा पा लेना, उस टाइप से। एक्यूट वर्ड सुना ही होगा बहुत ही, क्योंकि बहुत ही ये परिचित परिचित वर्ड है ना, फैमिलियर वर्ड है, एक्यूट हो गया, सिनोनिम हो जाएगा। एक्सकल्पेट आपने वर्ड सुन रखा है क्या? एक्सकल्पेट ये वर्ड आपने जरूर सुन रखा होगा, अगर नहीं सुन रखा है तो अपना सुनिए, क्योंकि वो क्या बढ़ाइए, अपनी स्ट्रांग करिए, मजबूत करिए। एक्सकल्पेट हो जाएगा। पार्डन तो बहुत ही आसान वर्ड है और ये चिर परिचित वर्ड है, फैमिलियर वर्ड है। फॉरगिव भी सिनोनिम हो जाएगा, है ना, फॉरगिव।
फॉरगिव हो जाएगा। तो विंडिकेट आपने एक वर्ड सुन रखा होगा, भी इसका सिनोनिम हो जाएगा। लेट ऑफ बोल देंगे तो वो भी इसका सिनोनिम हो जाएगा। ओ डबल एफ ऑफ अलग देने गया। सेट फ्री भी इसका सिनोनिम हो जाएगा। कई सारे सिनोनिम मैंने आपको बता दिए हैं। बहुत ज़्यादा रिवीजन आपका कराता हूँ एक एग्जाम वो कैप से लेकर, और बाकी कॉन्सेप्ट भी बताता रहता हूँ अच्छा से। तो एब्जॉल्व का मतलब होता है किसी को माफ़ कर देना, पार्डन कर देना ना, बोलते नहीं pardon me, sorry pardon me, sorry की जगह पार्डन मी बोल देते हैं लोग आजकल। अगर कुछ समझ में नहीं आया तो बोलेंगे पार्डन मी। जैसे मैं क्लास में लेता हूँ, बच्चे नहीं समझ में आते हैं उनको, अगर कुछ नहीं समझ में आया तो बोल देंगे पार्डन मी सर, तो मैं समझ जाऊँगा कि इनको ही समझ नहीं आया, फिर से रिपीट करूँ। तो ये होता है पार्डन मी इस टाइप से। तो अटैक का मतलब जानते हो ना क्या होता है, अटैक कर देना। एक्यूज़ का मतलब दोषी ठहराना है ना, किसी को दोषी ठहराना, उस पर आरोप लगाना, एक्यूज़ करना। कंडेम्ड का मतलब होता है निंदा करना, क्रिटिसाइज़ करना, इसे बोलते हैं ना सेंश्योर करना, उस टाइप से कंडेम्ड करना, क्रिटिसाइज़ करना। So option number first is going to be your right answer. Moving on next question number 14 देखते हैं। क्वेश्चन नंबर 14 में हमें फाइंड करना है पैसिव वॉइस। ध्यान रखिएगा हमें क्या फाइंड करना है, पैसिव वॉइस। लिखा ही gave Kaveri a beautiful yellow dress. समझिएगा सेंटेंस को अच्छे से, यहाँ पर अच्छे सेंटेंस समझिएगा। सेंटेंस लिखा है ही सब्जेक्ट हो गया, गेव मेन वर्ब हो गई। गेव डाई ट्रांजिटिव वर्ब होती है। डाई ट्रांजिटिव वर्ब वो वर्ब होती है जो डबल ऑब्जेक्ट लेती हैं। जब डबल ऑब्जेक्ट लेंगे तो उसमें से एक हमारा डायरेक्ट ऑब्जेक्ट होगा, एक इनडायरेक्ट ऑब्जेक्ट होगा। जब किसी वर्ब के दो ऑब्जेक्ट होते हैं तो उसका पैसिव भी दो तरीके से बन सकता है, याद रखिएगा। ये मेंस लेवल की मैं बात बता रहा हूँ, जनरली लोग नहीं बताते हैं। तो क्या हो जाएगा, ही गेव, गेव व्हाट, अब देखो गेव व्हाट, अब ब्यूटीफुल येलो ड्रेस, एक तो ऑब्जेक्ट हमारा ये हो गया पूरा का पूरा ये, यानी ड्रेस हमारे यहाँ मेन ऑब्जेक्ट है तो ये हमारा डायरेक्ट ऑब्जेक्ट हो जाएगा। और किसे दिया, कावेरी को दिया, तो कावेरी हमारी इनडायरेक्ट ऑब्जेक्ट हो गई। अब तो सबसे पहले एक ही तरीका है कि उठा लो कावेरी को, क्या हो जाएगा। अब सेंटेंस हमारा किसमें है, पास्ट इंडेफिनिट टेंस है। पास्ट इंडेफिनिट टेंस की जो हेल्पिंग वर्ब होती है एक्टिव पैसिव के लिए वो वॉज या वर होती है। वॉज वर के साथ वर्ब की थर्ड फॉर्म होती है, ये बात याद रखिएगा। तो अब समझिए, जैसे मैंने लिखा ही gave Kaveri a beautiful yellow dress, तो इसका पैसिव क्या बन जाएगा, कावेरी को उठा लो, कावेरी वॉज गिवन, बिल्कुल सही हो जाएगा। Kaveri was given a beautiful yellow dress by him, बिल्कुल सही। ऑप्शन नंबर फर्स्ट यानी sorry option number second is going to be your right answer. First में इन्होंने हैज लगा दिया, गलत कर दिया। सेकंड में भी, थर्ड में भी इन्होंने हैज लगा दिया, गलत कर दिया। फोर्थ में इन्होंने इज लगा दिया, गलत कर दिया। कितने आसान तरीके से है, कर सकते हो। एक और तरीका इसको सही करने का, पैसिव बनाने का है वो कि हम ब्यूटीफुल ड्रेस से उठा लें। A beautiful yellow dress was given to Kaveri by him, ये भी एक तरीका है, बिल्कुल सही हो जाएगा। तो मैंने बताया ना डाई ट्रांजिटिव वर्ब के दो पैसे बन जाएंगे, दोनों तरीके सही हैं। कौन सा पहले यूज किया जाएगा या कौन सा ज़्यादा सही है, तो सबसे पहले जो ऑब्जेक्ट आपको मिले उसी से उठा लो, ये सही तरीका होता है। हालांकि कभी दोनों ऑप्शन नहीं आए हैं आज तक एग्जाम में, बट कभी अगर ऐसा आए तो सबसे पहला जो हमारा ऑब्जेक्ट होगा, चाहे वो डायरेक्ट ऑब्जेक्ट हो चाहे वो इनडायरेक्ट ऑब्जेक्ट हो, तो हम उसी से पैसे बना लिया करेंगे अपना। कितना आसान तरीका है। आगे बढ़ते हैं, moving on next question number 15 देखते हैं।
जो तरीके मैं बता रहा हूँ जनरली लोग नहीं बताते हैं, क्लास में बताता रहता हूँ, अक्सर काफ़ी बच्चों को सिखाता हूँ, इसलिए जो बच्चे मेरे हैं जो मुझसे पढ़े हैं काफ़ी अच्छे नंबर लाते हैं। और ये यकीन करिए वो बीस पच्चीस क्वेश्चन जो होते हैं मुश्किल से सात या आठ मिनट में करते हैं, आठ या नौ बस, इससे ज़्यादा नहीं करते हैं। नौ और दस मिनट में हो जाता है आराम से उनका पच्चीस क्वेश्चन इंग्लिश के। और आप सभी का हो जाएगा, जिनका भी कॉन्सेप्ट क्लियर है उन सभी का हो जाता है। मैं अपने ही बच्चों को नहीं बताता हूँ जो मैं जिनको पढ़ा रहा हूँ, बाकी जिन लोग भी जो लोग भी अच्छे से पढ़े होंगे, कॉन्सेप्ट जिनका क्लियर होगा वो भी इसे पंद्रह से दस, दस बन बहुत है, दस मिनट बहुत है पच्चीस क्वेश्चन के लिए। तो अगला सेंटेंस जो हमारा है वो लिखा है select the incorrectly spelled word, है ना। हमें फाइंड करना है यहाँ पर इनकरेक्टली स्पेल्ड वर्ड, चार ऑप्शन दे रखे हैं, एक ऐसा वर्ड फाइंड करना है जो सही से स्पेल्ड ना किया गया हो। रिफर्बिश दे रखा है ऑप्शन नंबर फर्स्ट में। रिफर्बिश का मतलब होता है किसी चीज़ को रेनोवेट कर देना, है ना। नवीनीकरण वर्ड आपने सुन रखा है, नवीनीकरण करना, नवीनीकरण, है ना। नवीनीकरण मतलब कि रेनोवेट कर देना किसी चीज़ को। रिवैम्प वर्ड आपने सुन रखा है ना, रिवैम्प कर देना। तो रिफर्बिश का मतलब भी वही होता है, रेनोवेट कर देना, है ना, रेनोवेट करना। इसी से रेनेवल वर्ड आपने सुना है ना, लाइसेंस रेनेवल किया जाता है उसी से बना है। तो मेक ओवर भी एक वर्ड होता है, मेक ओवर, है ना, make over, M A K E O B E R, O V E R, make over, है ना। मेक ओवर के भी मतलब होता है सुधारना, नवीनीकरण करना। तो रिफर्बिश बिल्कुल सही से स्पेल किया गया है, कोई एरर नहीं है। सैंक्टिटी मतलब होता है पवित्रता, पवित्रता बोलते हैं ना, सैंक्टिटी। सैंक्ट जो हमारा जो वर्ड है, रूट वर्ड है सैंक्ट, इसका मतलब ही होता है होली, है ना, पवित्र, होली, एच ओ एल वाई वाला होली, है ना, होली जिसे बोलते हैं। एक होली होता है हमारा, होली जो अभी आ रही है होली, एच ओ एल आई होता है वो, और होली पवित्र वाला एच ओ एल आई वाई होता है। जो होली हमारा खेल त्यौहार वाला होता है वो नाउन है, प्रॉपर नाउन है, उसका स्पेलिंग जो होती है एच ओ एल आई होता है, और पवित्र वाले का एच ओ एल वाई होता है। तो सैंक्टिटी का मतलब होता है पवित्रता। एस्केलेटर की स्पेलिंग गलत तरीके से लिखी गई है, एस्केलेटर में सिंगल एस होता है, एक एस गायब कर दो यहाँ से, है ना, वो हमारा सही हो जाएगा। एस्केलेटर की स्पेलिंग क्या हो जाएगी, ई एस सी, है ना, escalator, E S C A. अब देखो सेम लिख दो वही L O T O R, escalator. तो इसमें क्या है, सिंगल एस होता है, डबल एस इन्होंने लिख रखा है। Option number third is going to be your right answer. Automated बिल्कुल सही है, एटीएम के जैसे फुल फॉर्म क्या होता है एटीएम का, ऑटोमेटेड टेलर मशीन होते हैं इस टाइप से, तो यहाँ पर वही ऑटोमेटेड है ये। So option number third is going to be your right answer. आगे बढ़ते हैं, मूविंग नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन देखते हैं। क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन में फाइंड करना है, ईडीएम की बात की जा रही है, है ना। क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन में जो फाइंड करना है वो ईडीएम है। ईडीएम क्या है, draw the line at something. अब देखो बेसिकली ये जो ईडीएम पूछा जाता है वो बस इतना पूछा जाता है, draw the line at something तो हम लगाते हैं अपनी तरफ से, draw the line at something somewhere यहीं तो लगाओगे। तो draw the line at something का मतलब होता है ना कोई चीज़ डिमार्केट कर देना, किसी चीज़ को डिमार्केट कर देना, demarcate, D E M A R C A T E, demarcate का मतलब होता है कहते हैं हदबंदी कर देना। हिंदी में वो वर्ड आपने सुन रखा होगा हदबंदी, है ना, हदबंदी से समझ गए होगे क्या होता है, मतलब हदबंदी का मतलब किसी को, किसी की जैसे लिमिट कर देना, इतना ही भी तुम्हारा है तो इस टाइप से कर देना ना, एक बाउंड्री बना देना, इतना है बस, इतना ही तुम्हारा है, इतना इतना, तो उसे कर देना है डिमार्केट कर देना। तो वही है ड्रॉ द लाइन का मतलब होता है क्या, किसी के लिमिट बना देना इस टाइप से। तो सेम कितना मीनिंग आसान है, क्या मीनिंग हो जाएगी, accept something up to the particular point, यानी एक पॉइंट तक, इस पॉइंट तक, इस पॉइंट से लेकर इस पॉइंट तक तुम्हारा एक्सेप्ट करो, उसे क्या बोलते हैं, draw the line at something. कितना आसान है। आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर फोर्थ पे, सॉरी सेवनटीन पे देखते हैं। थर्ड नंबर आंसर हो जाएगा इसका। आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर सेवनटीन देखते हैं। क्वेश्चन नंबर सेवनटीन में फाइंड करना है नो सब्सटीट्यूशन, यानी सेंटेंस इंप्रूवमेंट की बात कर रहा है। अगर कोई इंप्रूवमेंट की रिक्वायरमेंट है तो करिए, नहीं तो आगे बढ़िए। लिखा है if you if you are not able to go out, अगर आप जाने में सक्षम नहीं हो तो, हमारी कौन सी क्लॉज है, सबऑर्डिनेट क्लॉज है। इसके बाद लिखा है did not worry, did not worry. अब देखो ये प्रेजेंट की बात की जा रही है और यहाँ पर पास्ट की बात की जा रही है, कैसा तरीका है। अगर आप सक्षम नहीं हो तो चिंता ना करो, परेशान ना हो, इस टाइप से बोलेंगे ना, तो भी प्रेजेंट में होना चाहिए, यानी मेन क्लॉज भी प्रेजेंट में होनी चाहिए। अच्छा इंप्रूवमेंट यहाँ पर भी हमें यही करना है तो इसी को हमें प्रेजेंट में बना देना है। तो कैसे करेंगे, if you are not able to go out, अगर आप जाने में सक्षम नहीं हो तो इसकी चिंता ना करो, है ना, बहुत ज़्यादा उस पर परेशानी ना, परेशान ना हो, इस टाइप से हम कहना चाह रहे हैं। तो बहुत ज़्यादा फिक्र ना करना, इस टाइप से फिक्र मतलब वरी मतलब क्या होता है, चिंता करना। तो डिड नॉट वरी ना होकर यहाँ पर क्या हो जाएगा, do not worry, don't worry बोलते नहीं, डोंट वरी। आप चाहो तो आप मेन क्लॉज को पहले रख लो, सबऑर्डिनेट क्लॉज को, सबऑर्डिनेट क्लॉज को बाद में रख लो। Don't worry if you are not able to go out, don't worry, है ना, इस टाइप से बोलेंगे। तो डोंट वरी बोलेंगे, ध्यान दीजिएगा option number third is going to be your right answer. बाकी सारे ऑप्शन गलत हैं, जो लिखा था वो गलत ही था। डोंट के साथ वरीड कभी आता नहीं कि कोई डू डज डिड के बाद साथ वर्ब की वी वन फॉर्म आती है, याद रखिएगा। और वरिंग नॉट भी नहीं यहाँ पर सही होना चाहिए, थोड़ा सा वरिंग नॉट तब होता है जहाँ पर कोई और आगे वर्ड जोड़ो आप, तो इस टाइप से हम वरिंग नॉट कर सकते थे, बट यहाँ पर भी नहीं होगा, ये इलॉजिकल हो जाएगा, मतलब सेंस नहीं देगा। If you are not able to go out don't worry, इस टाइप से option number third is going to be your right answer. Moving next question number eighteen देखते हैं। क्वेश्चन नंबर एटीन में फाइंड करना है हमें, फिलर की बात की जा रही है। बढ़िया बढ़िया सेंटेंस है, अच्छा है। वी आर विविल्डर्ड, ध्यान दीजिएगा, वी आर विविल्डर्ड का मतलब क्या होता है, समझिए जरा meaning. We are bewildered, bewildered मतलब बहुत ही चकरा जाना, एकदम से चकरा जाना, यानी कि बहुत ही हक्का बक्का जैसे बोलते हैं ना, हक्का बक्का हो गया, चकित रह गया, चकरा जाना, उस टाइप से। परप्लेक्स वर्ड आपने सुन रखा है ना, परप्लेक्स, परप्लेक्स्ड हो जाए ना, परप्लेक्स्ड हो जाए, ये मतलब वही सेम मीनिंग है, परप्लेक्स्ड हो जाए। बिम्यूज्ड वर्ड आपने सुन रखा होगा, बिम्यूज्ड, बिम्यूज्ड हो जाएगा। बैफल्ड वर्ड आपने सुन रखा होगा ना, baffled, B A double F L E D, baffled, ये सेम मीनिंग है, सेम। परप्लेक्स का भी मतलब वही है, बिम्यूज का भी मतलब वही है, बैफल्ड का भी मतलब है, जो बिविल्डर्ड का मतलब है, हक्का बक्का। आई we were, we were bewildered, हम बहुत ही ना चकरा गए, चकराए हुए हैं, है ना, या हक्का बक्का हैं। By the power which science has suddenly placed in our laps, जो हमारी गोदी में साइंस ने लाकर दे दिया है, क्या चीज़ ले दिया है, शक्ति, वो पावर है ना, which science has suddenly placed in our laps. And we are, और हम हैं, क्या हैं, वी आर और हम हैं, by the realisations of our un Preparedness to deal with, ध्यान दीजिएगा डील विथ यहाँ होता है सामंजस्य बैठाना किसी के साथ। डील इन एक वर्ड होता है, डील इन, डील इन का मतलब होता है बिजनेस करना किसी में, और डील के साथ अगर प्रीपोजिशन विद लगा दें तो इसका मतलब होता है सामंजस्य बैठाना किसी के साथ। तो दोनों ये फ्रेजल वर्ब हैं, याद रखिएगा। तो यहाँ पर लिखा है साइंस ने, ये हम इस चीज़ से लेकर बड़े ही आश्चर्यचकित हैं जो साइंस ने हमें जो शक्ति दी है, जो पावर दिया है, and we are by the realization of our unpreparedness, और जो हम इसके लिए असक्षम है टू डील विथ क्राइसिस, किसी भी क्राइसिस के लिए, यानी पावर तो हमें दे दी है बट फिर भी हम इसके लिए अभी अब सक्षम नहीं है, समझ लो ना, असक्षम है, तो क्या हो जाएगा यहाँ पर। डीमीन का मतलब होता है नीचा दिखाना, ऑप्शन देखेंगे है ना, बहुत ज़्यादा तो ये समझ में नहीं आया बट ऑप्शन देखेंगे। डीमीन का मतलब होता है नीचा दिखाना, कई बार ये होता है ना, कभी कभी ऐसा नहीं समझ में आता है तो हम ऑप्शन देख लेते हैं, सभी लोग कर लिया करो। डिमीन का मतलब क्या होता है, नीचा दिखाना, तो डिमीन तो यहाँ पर कोई ऐसा तो मीनिंग नहीं दे रहा है, तो डिमीन तो आप एलिमिनेट कर दोगे, ऑप्शन खट जाएगा। कंडेम्ड का मतलब होता है निंदा करना, वो भी नहीं हो जाएगा यहाँ पर। प्राउड का मतलब होता है गर्व, अब देखो प्राउड तो नहीं कर रहा, we are proud by the realization, नहीं वी आर प्राउड ऑफ होता है समथिंग, तो यहाँ पर we are humbled by the realization of, बिल्कुल option number first is going to be और, है ना, बहुत ही मतलब उदार टाइप के हैं अभी भी, तो we are humbled by the realization of un our unpreparedness to deal with the crisis. So option number first is going to be your right answer. Moving on next question number 19. Question number 19 find करना हमें इनकरेक्टली स्पेल्ड वर्ड, यानी चार ऑप्शन दे रखे हैं, इनमें से एक ऐसा वर्ड फाइंड करना है जो इनकरेक्टली स्पेल्ड किया गया हो। एलीट का मतलब क्या होता है? एलीट का मतलब होता है ना बहुत ही एरिस्टोक्रेट का टाइप के आदमी, बहुत ही धनाढ्य वर्ग जैसे बोलते हो, पैसा वाला धनाढ्य ग्रुप, श्रेष्ठ टाइप का बोलते हैं। इसे सही से प्रोनाउंसिएट करिएगा, इसे एलाइट कुछ लोग बोल देते हैं, एलाइट नहीं, इसे एलीट बोलेंगे, ध्यान दीजिएगा, एलीट वाला इस टाइप से एलीट है ना। एलीट मतलब कि बहुत ही धनाढ्य ग्रुप जो होता है, बहुत ही श्रेष्ठ होता है। एरिस्टोक्रेट वर्ड आपने सुन रखा है ना, aristocrat, A R I S T O C R A T, aristocrat मतलब वो बहुत ही ना, बहुत ही धनाढ्य वर्ग टाइप का, कुलीन वर्ग जैसे बोलते हो, उसे बोलते हैं एलीट क्लास। इसी से बना एलीट क्लास, मतलब कि बहुत ही उच्च वर्ग जैसे बोलते हो एलीट। तो एलीट बिल्कुल सही से स्पेल किया गया है, कोई एरर नहीं है। सेक्रेट जानते हो, सेक्रेट मतलब होता है गुप्त, बिल्कुल सही तरीके से स्पेल किया गया है, कोई मतलब कोई एरर नहीं है। कंक्रीट का भी मतलब बिल्कुल सही से स्पेल किया गया है, कंक्रीट में भी कोई एरर नहीं है। अब लिखा है यहाँ पर पेटेट, ये पेटेट कोई वर्ड नहीं होता है जनरली मेरे हिसाब से, पेटेट कोई वर्ड नहीं होता है, इसकी जो सही स्पेलिंग होती है वो पेटाइट होती है, है ना, petite, P E T I T E होता है। यहाँ पर क्या होना चाहिए था, P E T I T E होता है। पेटाइट का मतलब होता है जनरली ये गर्ल्स या वुमेन के लिए यूज किया जाता है, ऐसी लड़की ऐसे औरत के लिए जो बेसिक छोटी और पतली और खूबसूरत हो, उस टाइप से उसे बोलते हैं पेटाइट वर्ड, है ना। तो उसके लिए हम यूज किया जाता है as an compliment, as a compliment हम यूज कर सकते हैं पेटाइट, है ना, उस, वो, उस महिला या उस लड़की के लिए।
जो अट्रैक्टिव हो, खूबसूरत इस टाइप से, तो उसके लिए हम पेटाइट वर्ड यूज कर लेते हैं। So option number fourth is going to be your right answer. Moving next question number twenty देखते हैं। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी में फाइंड करना है जम्बल। अब देखिए जम्बल हमें फिर से फाइंड करना है, एक ऐसा स्टेटमेंट आपको फाइंड करना होगा जो पैसेज को स्टार्ट कर रहा हो। लिखा है information communication technology, information communication technology tools have brought in additional changes along with means of communication. ये समझिएगा ज़रा, information communication technology tools have brought, क्या चीज़ ब्रॉट कर दी है, कौन लाया है, इंफॉर्मेशन कम्युनिकेशन टेक्नोलॉजी लाया है। Tools have brought in additional change, है ना, in additional changes along with means of communication. समझिएगा सेंटेंस को ऑप्शन ए से। अब देखिए लिखा दीज चेंजेस, यानी ऑप्शन नंबर बी से तो हम कभी नहीं स्टार्ट करेंगे और बी से कोई ऑप्शन स्टार्ट भी नहीं हो रहा है। देखिए चलिए ठीक है, फिर लिखा है communication has not only become faster but easier too. Communication ना केवल फास्टर बन गया है, बढ़ गया है, बल्कि ईजी भी हो गया है, इस चीज़ को कहना चाह रहा है। तो इससे पहले कहीं ना कहीं इसका चर्चा हो गई होगी, तो यानी सी से भी नहीं स्टार्ट करेंगे, सी नहीं स्टार्ट करेंगे। The result is more relaxed, result की बात तभी करोगे जब इससे पहले कोई कंडीशन रही होगी, तो डी से भी नहीं स्टार्ट होगा। अब हमारे पास ए बी ए बी बचा। अब देखेंगे क्या लिखा है, लिखा है देखो ये खत्म हो गया, ए बी बचा है। अब लिखा है इन्फॉर्मेशन कम्युनिकेशन टेक्नोलॉजी, हमें पता है ए बी ए से स्टार्ट होगा। Information communication technology tools have brought in additional changes along with means of communication. इसके बाद दीज चेंजेस, अच्छा दीज चेंजेस बिल्कुल ध्यान दीजिएगा, these changes have enabled, enable मतलब सक्षम बना देना किसी को, इनेबल का मतलब होता है मेक एबल समवन, है ना, मेक एबल, इनेबल का मतलब मेक एबल। तो have enabled man to communicate faster, ज़्यादा तेज़ कम्युनिकेट करने के लिए। इसके बाद communication has only not only become faster, अच्छा फास्टर कम्युनिकेट फास्टर करने के लिए नहीं है, ना केवल फास्टर करने के लिए बल्कि ईजी करने के लिए भी, यानी कि बी के बाद सी आना चाहिए। अब देखो ए से स्टार्ट होगा, बी के बाद सी आएगा, ए से स्टार्ट होगा, बी के बाद सी आएगा, इसमें तो है नहीं। Option number fourth is going to be your right answer. Pairing कर लो कितना आसान हो जाएगा, है ना, पेयरिंग कर लो कितना आसान हो जाएगा। पी सी जहाँ पेयर देखा आंसर मार दिया। अभी ए बी सी डी, अभी ये सीरीज हम चला रहे हैं अपनी क्लास में। आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फर्स्ट देखते हैं। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फर्स्ट जो है हमारा पैसेज है, अच्छे से पढ़ना पैसेज को और आंसर बताओ। पैसेज पैसेज कह रहा है almost everyone in the present, है ना, समझिएगा अच्छे से पैसेज। पैसेज ये कह रहा है, मैं थोड़ा सा इसे बड़ा कर देता हूँ। लिखा है almost everyone in in the present world, मौजूदा वर्ल्ड में, यानी मौजूदा आज के संसार में, world is familiar with term global warming. बात सही है, आज के आज के समय में ग्लोबल वार्मिंग से तो हर कोई चिर परिचित है, हर चीज़ को जानता है, है ना। तो almost everyone in the present world is familiar with the, familiar के साथ भी आता है, याद रखिएगा, familiar familiar with the term global warming. It it किसके लिए है? ये ग्लोबल वार्मिंग के लिए है, ध्यान दीजिएगा। It To the gradual rise in the overall temperature of the atmosphere. अब क्या करता है, कोई रीज़न करता है ना, ये ज़रूर जैसी बात है कंट्रीब्यूट करता है, अ, टेम्परेचर बढ़ाने में, क्या ग्लोबल वार्मिंग। तो आगे बढ़ते हैं, इसमें क्या हो जाएगा देखते हैं क्या लिखा है। लिखा है ग्लोबल वार्मिंग इट, अब देखो इट के बाद यहाँ पर टू दे रखा है, ध्यान दीजिएगा। इट मीन्स टू ग्लोबल, नहीं इसका मतलब थोड़ा ना होता है, ये रेफर करता है इस चीज़ को। क्या रेफर करता है, ग्लोबल वार्मिंग के मतलब रेफर करता है। क्या रेफर करता है कि ये gradual rise in overall temperature, temperature में बढ़ोतरी हो रही है धीरे धीरे ना, ग्रेजुअल धीरे धीरे जैसे बोलते हैं ना, बट लगातार। तो क्या लिखा है यहाँ पर, मीन्स रेफर टू हो जाएगा, रेफर के साथ टू लगाएंगे, टू के साथ वी वन लगाएंगे, ध्यान दीजिएगा। Refer, refer to gradual rise in the overall temperature, means होता है साधन नहीं लगाएंगे, कॉन्सेप्ट नहीं, कोई कॉन्सेप्ट सॉरी कनेक्ट नहीं, कनेक्ट कोई नहीं कर रहा है, सीम्स में प्रतीत होता है, ऐसा भी नहीं है, है ना। तो ऑप्शन नंबर फर्स्ट यानी option number second is going to be your right answer. कितना आसान है। तो global warming it refers to the global rise in the overall temperature of the atmosphere. आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी सेवन देते हैं। ट्वेंटी सेकंड में कह रहा है कि, अ, फिर ये लिखा है temperature of the atmosphere the planet earth. अब देखिए क्या लिखा है, अच्छा, almost everyone in the present world is familiar with the term global warming. It refers to the global rise in the overall temperature of the atmosphere of the planet Earth या on the planet Earth. Preposition की थोड़े से इसमें डाउट आ रहा है ना, इन तो बिल्कुल नहीं लगाएंगे, एट बिल्कुल भी नहीं लगाएंगे, ऑन भी थोड़ा सा लग सकता है यहाँ पर, ऑफ भी लग सकता है, दोनों प्रपोजिशन यहाँ पर लग सकते हैं। बाकी आगे देखते हैं क्या लगेगा, चलिए देख लेंगे। अगर देखो ये सिर्फ और सिर्फ पृथ्वी की बात कर रहा है, यानी पृथ्वी का टेम्परेचर केवल राइज कर रहा है तो ये फिर ऑफ लगाएगा, है ना, और पृथ्वी पर टेम्परेचर बढ़ रहा है तो फिर ये ऑन लगाएगा, इस टाइप से मीनिंग देगा। तो यहाँ पर ऑफ ज़्यादा लगाया है, देखते हैं आगे लिखा क्या है। It is true that there are, it is true ये सच है दैट देयर आर, अब देखो आर लिखा है, there are activities, plural noun आया है तो यहाँ पर कोई ना कोई डिटर्मिनर ऐसा आया होगा जो प्लूरल नाउन को रिप्रेजेंट करेगा। आगे बढ़ते हैं, देखते हैं ट्वेंटी थर्ड में, ट्वेंटी थर्ड में लिखा है it is true that, it is true that there are activities taking place which have been increasing the temperature. अब देखो यूजफुल एक्टिविटीज़ नहीं है, सडन ये भी तो नहीं होगा, सेपरेट मीन्स अलग अलग, ये तो बिल्कुल नहीं होगा, ये दोनों ऑप्शन नहीं होगा, यूजफुल या सेवरल, सेवरल हो जाएगा, ध्यान दीजिएगा। एक्टिविटीज़ लिखा है ना, it is true that there are several activities taking place which have been increasing, which have been increasing जो बढ़ा रही हैं द टेम्परेचर, टेम्परेचर कब से, ध्यान दीजिएगा ऑप्शन नंबर फोर्थ में बढ़ेंगे, ट्वेंटी फोर्थ में इंक्रीजिंग टेम्परेचर धीरे धीरे, बिल्कुल सही, ग्रेजुअली, अभी आपने पढ़ा था इससे पहले ग्रेजुअली, है ना, इसे बोलते हैं फॉरवर्ड रीडिंग, आगे बढ़ जाओ, आगे ऑप्शन देख लेंगे। तो temperature gradually, the first impact of global warming is melting of glaciers, है तो हमने पढ़ ही लिया, आपने दिमाग में हो ही जाना चाहिए, ग्लेशियर ही ज़्यादा मेल्ट कर रहे हैं ना, तो सबसे पहला जो इम्पैक्ट है ग्लोबल वार्मिंग का वो क्या है, ग्लेशियर मेल्ट कर रहे हैं ना, इज मेल्टिंग ऑफ ग्लेशियर्स। देख लेते हैं ऑप्शन ग्लेशियर में है भी वैसे, है ना, ग्लेशियर होगा, बिल्कुल शांति जी लिखा है। माउंटेन्स थोड़ा ना मेल्ट कर रहे हैं यहाँ पर, कितना इलॉजिकल है। माउंटेन्स नहीं होगा यहाँ पर, ऑप्शन गलत हो जाएगा। रिवर्स नदियाँ नहीं हो रही, लेक्स भी नहीं हो रहे, झीलें भी नहीं हो रही, ग्लेशियर्स हमारे मेल्ट कर रहे हैं। तो सभी लोग पढ़ रखे होंगे ना। Warming is melting of glaciers in a rapid way, बहुत ही तेज़ी से। This is extremely harmful to the earth, है ना, ये पृथ्वी के लिए एक्चुअल में हार्मफुल है, as well as to its inhabitants, और वहाँ पर रहने वाले वासियों के लिए भी। तो ये उतना ही हार्मफुल पृथ्वी के लिए भी है और वहाँ के रहने वाले वासियों के लिए भी है, वासियों के लिए भी है। तो मुझे लगता है जो पहले वाले में जो ऑप्शन में होना चाहिए था वहाँ पर ऑफ ही लगाओ, ज़्यादा अच्छा है, ऑफ ही लगाओ, क्योंकि यहाँ पर इन्होंने एम्फेटिक बना दिया कि पृथ्वी के बारे में बात की जा रही है, पृथ्वी के टेम्परेचर के बारे में बात की जा रही है, तो पूरे ब्रह्मांड की बात की नहीं, नहीं की जा रही है। यानी पूरे, जैसे मैं बोलूँ कि यहाँ पर पृथ्वी की ही पूरी बेसिकली बात की जा रही है, तो ऑप्शन नंबर यहाँ पर कौन सा लगाओ, ऑप्शन ऑफ ही लगाओ, है ना, तो ऑप्शन ऑफ बेटर है। हालांकि ऑन भी लग जाएगा यहाँ पर, ऐसा नहीं है ऑन भी लग जाएगा। तो ये पेपर हम लोगों ने सॉल्व कर लिया है। अगर कोई डाउट रहता है तो आप उसे ज़रूर बताइएगा कि यहाँ पर कोई डाउट है, और डाउट नहीं है तो आप जो की पॉइंट्स हैं उन्हें नोट करते रहिए और टाइम टू टाइम आप रिवीजन करते रहिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। हमारे पास एक ही दो, दो ही तीन पेपर बचे हैं, तीन या चार पेपर इससे बचे होंगे, वो भी जल्दी निपटा लेंगे। आपको नेक्स्ट क्या कौन सी सीरीज़ स्टार्ट करनी है ये ज़रूर कमेंट सेक्शन में बताएं। आज तक कोई बताया नहीं अभी तक, तो ज़रूर बताइए कि कौन सी सीरीज़ आप पढ़ना चाह रहे हैं। आप C H S L paper solve कराना चाह रहे हैं या स्टेनो की या फिर सी जी एल के ट्वेंटी नाइनटीन के या फिर सी जी एल मेंस के, तो जो भी बताएंगे वो सीरीज़ स्टार्ट की जाएगी। जैसे ये थरोली पेपर सॉल्व किया जा रहा है वैसे जो भी सीरीज़ बताएंगे वो भी की जाएगी। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक अपना ख्याल रखिएगा, अच्छे से पढ़ते रहिए, मस्त रहिए, खाते पीते रहिए और पढ़ाई पर फोकस करिएगा, याद रखिएगा ना। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक अपना ख्याल रखिएगा। टाटा बाय बाय, जय हिंद दोस्तों।